कन्या राशि के सभी भाई बहनों का हार्दिक अभिनंदन। आज हम समझने जा रहे हैं राहु के तांडव, राहु के उपद्रव को कैसे शांत करने के लिए हमारे विधाता ने एक ग्रह संचार बना रखा है। क्या होने वाला है, कैसे इसके प्रभाव होंगे, इस बारीकियों को हम जानने और समझने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, 14 मार्च सन 2024 का आज का दिन है, जिस दिन ग्रहों के शासक भगवान सूर्य ठीक आपके छठे भाव को छोड़ करके एक घर आगे प्रविष्ट हो जाएंगे, जहां पर पहले से राहु और बुध यहां पर विराजमान हैं। एक घर है, एक कक्ष है जहां पर राहु और बुध पहले से हैं। सूर्य भगवान का आगमन होता है। सूर्य सभी ग्रहों के राजा माने गए हैं। उस राजा को देखकर बुध उठेंगे और उन्हें नतमस्तक करके प्रणाम करेंगे कि आइए राजन, आइए, आपका स्वागत है। दूसरे तरफ से राहु को ये रास नहीं आएगा, क्योंकि राहु और सूर्य की आपस में दुश्मनी होती है। लेकिन चूंकि राजा होते हैं भगवान सूर्य, वो भी उठेंगे और सूर्य को प्रणाम करेंगे, लेकिन अंदर ही अंदर मन में ये द्वेष भावना जरूर रखेंगे कि कब मुझे समय मिले और कब मैं इस राजा पर प्रहार करके इन्हें धराशायी कर दूं। और इस हिसाब से ये क्रम आगे चलता है। भगवान सूर्य राहु के प्रभाव को कम करते हैं, अर्थात राहु के पास यदि धुआं है तो भगवान सूर्य के पास वो प्रकाश है जो प्रकाश इस ब्रह्मांड को जो यदि उजागर कर सकता है, तो सोचिए जरा आपके सप्तम भाव दसम भाव से दसम भाव है, अर्थात आपके कैरियर को प्रकाशित कैसे नहीं करेंगे। यही स्थान जो इसके पॉजिटिव प्रभाव होंगे, कर्म क्षेत्र में बढ़ोतरी का एक साम्राज्य आपको देखने को मिल सकता है। सप्तम भाव मेरे दाम्पत्य जीवन का होता है। यदि किसी कारण से दाम्पत्य जीवन में अशांति है, प्रेम संबंधों में यदि प्रगाढ़ता नहीं आ रही है या फिर रिश्ते फाइनल नहीं हो पा रहे हैं शादी के लिए, यहाँ पर यह सूर्य भगवान एक अच्छी अनुभूति आपको दिला जाते हैं। छब्बीस मार्च 26 मार्च के दिन में एक विशेष घटना तब घटित होती है जब आपके अपने कन्या राशि के स्वामी बुध एक घर पहले एक घर बाद में उपस्थित हो जाएंगे, अर्थात बुध चले जाएंगे अष्टम भाव पर। अब यहां पर दो ग्रह बच गए, एक तो राहु एक तो सूर्य। अब राहु और सूर्य दोनों कंफर्ट महसूस नहीं करेंगे, दोनों एक दूसरे के शत्रु हैं और एक घर पर हैं। जिनके घर पर हैं वो देवगुरु बृहस्पति का घर है, जो भगवान सूर्य के उपरोहित माने गए हैं, इनके कुल पुरोहित हैं भगवान देवगुरु बृहस्पति। अब इस स्थान पर राहु को अब तो बस समय मिल गया कि एक सही टाइमिंग का इंतजार कर रहे हैं कि कब मैं इस सूर्य को परास्त करूं, और जबकि हमको इस समय तक पॉजिटिव इवेंट मिल रहे होंगे, लेकिन जैसे ही 8 अप्रैल का दिन आता है, इस दिन अमावस्या की तिथि रहेगी, रात के ठीक नौ बजकर बारह मिनट को यही राहु ग्रहण लगा जाएंगे भगवान सूर्य पर।
एक सूर्य ग्रहण का योग बन जाएगा जो रात्रि के दो बजकर बाईस मिनट तक, अर्थात पूरे के पूरे मध्य रात्रि भर यह खेल चलेगा, जहां पर सूर्य का मर्दन होगा। सूर्य एक ऐसे ग्रह हैं जो आपके बारहवें घर के स्वामी हैं और ये जब सप्तम भाव पर इनका प्रभाव समाप्त हो जाएगा, अर्थात कुछ खर्चे की अधिकता हमें देखने को मिलेगी पांच दिनों तक। जो टाइम होगा आठ तारीख को ये ग्रहण लगेगा, दो दिन पहले दो दिन बाद तक आपको सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। किसी बड़े खर्चे पर आपको इन्वॉल्व नहीं होना है। किसी दूर यदि आप यात्रा करने जा रहे हैं वहां आपको नहीं जाना है। बारहवां घर हमारे दूर का होता है, इस स्थान को आप समझिएगा। दाम्पत्य जीवन को भी इस समय पर संभाल के चलना है। पाँच दिनों का मात्र समय होगा इस पूरे एक महीने के गोचर में, इसे हमने संभालना है और इस टाइम पर हमको चरण पकड़ लेना है। आदिशक्ति माँ जगदम्बा एक ऐसी देवी है जिनका अनुसरण ये राहु स्वयं करता है। ये राहु बड़ा ही चालाक है। एक तरफ तो भगवान देवाधिदेव महादेव को प्रसन्न कर लिया और उनके मुंडमाल पर स्वयं सुशोभित हो गया, और दूसरे तरफ माँ जगदीश्वरी की आराधना करके उन्हें प्रसन्न कर रखा है। तो यदि हम इस समय पर माँ जगदम्बा की आराधना करते हैं तो ये राहु हम हमारे जीवन में मित्रवत व्यवहार करेगा। अर्थात जो प्रॉब्लम है सप्तम भाव पर है, बिजनेस में, व्यापार में, कर्म क्षेत्र में, नौकरी संबंधी कोई भी दिक्कत है, वहां से हमें ये सफलता प्रदान करेगा। ये एक महीने का समय तो रहेगा ही रहेगा, इसके अलावा हमेशा के लिए भी आप इस राहु को अच्छा बनाने के लिए भगवान शिव पार्वती की उपासना कर सकते हैं। ये आपके लिए सफलता कारक सिद्ध होगा। दुर्गा सप्तशती का पाठ, किसी भी एक अध्याय का पाठ करना भी आपके लिए सफलता कारक होगा। कुंजिका स्तोत्र हो गया, कवच, अर्गला, ये सारे मंत्र हैं, सारी स्तुतियां हैं, उनका आप पाठ कर सकते हैं। नहीं बने तो छोटा सा मंत्र बताते हैं आपको, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे। ये नवार्ण मंत्र है और ये बहुत ही प्रभावी है। इस राहु को शांत करने के साथ साथ ये मंत्र माँ जगदीश्वरी की कृपा प्रदान करा जाएगा। और वो तो माँ है ना, सबके हृदय की बात को जानती है, सबके तकलीफों को जानती है, और शायद वो हमारी तकलीफ को भी जान करके हमारे जीवन में जो बाधाएं, परेशानी बनी हुई हैं, उनसे मुक्त करा जाए। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो। आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय माता दी।